Hello everyone, welcome to commerce spirit the CS. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं MCom 2nd semester के लिए DESCRIPTIVE QUESTIONS को। ये मैं ऐसे नहीं कह सकती कि यही सब क्वेश्चंस आ सकते हैं, बट इसी से मिलते जुलते आपके क्वेश्चंस हो सकते हैं। आपको कुछ क्वेश्चंस तैयार कर लेने हैं, 8-10 क्वेश्चंस, जहां से आपका तैयार हो जाएगा। और बहुत ज़्यादा बर्डन मत लीजिए अपने सर पे कि डिस्क्रिप्टिव में क्या होगा, एमसीक्यू में क्या होगा। हमेशा पढ़ाई को एंजॉय करके करिए। जब बहुत ज़्यादा भारी आप लोग लेते हैं तब वो दिक्कत कर जाता है। सब्जेक्ट को जब भी आप पढ़ते हैं तो उसको एंजॉय करिए, भारी कुछ नहीं लगेगा आपको। तो जितने भी क्वेश्चंस हैं कोशिश करिएगा कि सारे क्वेश्चन के आंसर आपको 10-15 मिनट लगेगा हर एक क्वेश्चन को पढ़ने में आपको। जनरल डिसीजन पहला पेपर आपका प्रबंधकीय निर्णयों हेतु लेखांकन। सबसे पहला आपका क्वेश्चन है मैनेजमेंट अकाउंटिंग के नेचर और उसके फंक्शंस को। प्रबंधन लेखांकन क्या होता है, उसकी प्रकृति क्या है और उसके कार्य हैं, ये सबसे बेसिक क्वेश्चन है आपका। जैसे अगर 5-5 नंबर के क्वेश्चंस हैं तो उसमें आपको बहुत भारी क्वेश्चन कुछ नहीं पूछेगा कि आप बहुत ज़्यादा घबरा रहे हैं। मैंने देखा कि कई लोगों के कमेंट्स थे कि डिस्क्रिप्टिव में क्या हो सकता है, तो बहुत ही बेसिक से क्वेश्चंस रहेंगे, आप आराम से उसको एक्सप्लेन कर ले जाएंगे। नेक्स्ट है differences between management accounting and financial accounting, प्रबंधकीय लेखांकन में और वित्तीय लेखांकन में अंतर। नेक्स्ट है ब्रेक इवन पॉइंट बीईपी क्या होता है आपका और उसके मेजरमेंट के टेक्निक्स होते हैं। आप एक बार उसको पढ़ लीजिएगा, 2-4 मिनट लगेंगे हर एक क्वेश्चन को आपको पढ़ने में, मैक्सिमम 10 मिनट का एक क्वेश्चन होगा, तो आप आसानी से उसको पढ़ सकते हैं। ब्रेक इवन पॉइंट क्या है, उसके मेजरमेंट, हिंदी में इसको बोलते हैं हम लोग संविच्छेद बिंदु। नेक्स्ट है जीरो बेस्ड बजटिंग, ये ज़्यादातर आने की संभावनाएं आपकी हैं। ये क्वेश्चन नंबर ए हो गया, क्वेश्चन नंबर बी है, क्वेश्चन नंबर डी है, ये सब ज़्यादा चांसेस हैं आ सकता है। जीरो बेस्ड बजटिंग ये 5 नंबर लायक ही होता है। जब आप मेन एग्जाम देते होंगे ईयर वाइज, उस टाइम पर भी जीरो बेस्ड बजट को 5 नंबर में नहीं तो उसका प्रोसेस लेकर के उसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस ये सारी चीज़ें इंक्लूड करके तब ये 10 नंबर में आता था। नेक्स्ट है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग क्या होती है, ये आपको पता होना चाहिए, गतिविधि आधारित लागत की अवधारणा। नेक्स्ट है आपका शॉर्ट रन मैनेजरियल डिसीजन, यहाँ पर ये I think unit number 2 में आपके है, तो इसमें आपको सब कुछ नहीं पढ़ना है, आपको ये पढ़ना है मेक और बाई डिसीजन, क्योंकि ज़्यादातर चांसेस हैं उसके आने के कि कब खरीदा जाएगा कब बनाया जाएगा। कोई भी कंपनी कब डिसीजन लेती है कि वो रॉ मटेरियल को बाहर से खरीद के लेके आएगी या फिर जो वो प्रोडक्ट बनाती है उसके रॉ मटेरियल खुद वो बनाएगी, तो ये वाला डिसीजन पढ़ लीजिएगा। और एक दूसरा डिसीजन आता है ऑप्टिमम लेबल ऑप्टिमम आउटपुट का एक लेबल तैयार करना होता है, एक डिसीजन आपका ये है। तो ये दो डिसीजन पे आप ज़्यादा फोकस करके शॉर्ट रन मैनेजरल डिसीजन को पढ़ लीजिएगा। स्टैंडर्ड क्या होता है, प्रमाप और उसके प्रकार, ये चार प्रमाप होते हैं, उन सबको पढ़ लीजिएगा। और ये एक क्वेश्चन आपका ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है कि वेरिएंस एनालिसिस क्या होते हैं और उसके प्रकार, प्रसरण क्या है, इसको हम लोग हिंदी में विचरण भी बोलते हैं, विचरण क्या होता है और वो कितने प्रकार का होता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग और उसके सेंटर्स, चार सेंटर इसके हैं। और सबसे लास्ट क्वेश्चन आपका अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। देखिए एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग और कोशिश करिएगा कि उसके साथ साथ ट्रेडिशनल कॉस्टिंग यानी कि जो पारंपरिक लागत के लिए तरीके थे उन दोनों को एक साथ कंपेयर करके पढ़िएगा। तो ये आपके आठ नौ क्वेश्चन होंगे, पढ़ लीजिएगा इसको। नेक्स्ट है फॉरेन ट्रेड मैनेजमेंट, विदेश व्यापार प्रबंधन में क्या है, सबसे पहले कि फॉरेन ट्रेड का प्रकृति क्या है, उसके महत्व क्या है, पहला क्वेश्चन। दूसरा है बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है और बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है। मेन इसमें पढ़िएगा कि इनके बीच में डिफरेंसेस क्या क्या हैं, इनके बीच में अंतर क्या है। नेक्स्ट है आपका विश्व व्यापार संगठन और उसका प्रभाव क्या पड़ता है भारतीय अर्थव्यवस्था पर, W T O and its impact. Question आपके इस तरीके से भी हो सकते हैं कि विश्व व्यापार संगठन क्या है और इसका प्रभाव क्या पड़ता है इकोनॉमी पे या फिर डेवलपिंग इकोनॉमी पे। तो इंडियन इकोनॉमी जो है वो डेवलपिंग में ही है, तो क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के हो सकता है, लेकिन लिखने आपको वही चीज़ें हैं कि जो प्रभाव होता है वो फेवरेबल हो सकता है, मतलब होता है फेवरेबल और इनफेवरेबल होता है, तो क्या क्या प्रभाव है वो एक बार पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका foreign trade policy, its nature and importance, विदेशी व्यापार नीति और उसकी प्रकृति को पढ़ना है और उसके महत्व पढ़ने हैं। एक है आपका direction and composition of world trade, विश्व व्यापार की दिशा और उसकी संरचना क्या है, कॉम्पोजिशन किस तरीके से वो तैयार होता है, इंपोर्ट पॉलिसी कैसी है, एक्सपोर्ट पॉलिसी कैसी है, ये सब चीज़ें बेसिक बेसिक क्वेश्चन है आपके। नेक्स्ट है salient feature of foreign trade policy, विदेशी व्यापार नीति की मुख्य विशेषताएं क्या क्या हैं। कन्वर्टेबिलिटी ऑफ फॉरेन ट्रेड, विदेशी व्यापार की परिवर्तनीयता को पढ़ना है और उसके साथ साथ industrial investment and credit policy, इनकी प्रमुख विशेषताएं। अब अगर ध्यान से आप देखेंगे तो ज़्यादातर है कि आपका नीतियाँ क्या है, नीतियों की विशेषताएं क्या हैं, तो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में आपको मेन वही पढ़ना है। अगर आप कुछ दस पॉइंट्स तैयार कर लेते हैं तो आप चाहें तो अगर क्वेश्चन वो न भी आता रहे तभी आप बना करके उसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, प्रबंधन सूचना प्रणाली। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आपका एम आई एस क्या होता है, उसकी परिभाषा, उसके अर्थ क्या है और उसके साथ साथ उसका रोल क्या होता है, भूमिका। नेक्स्ट है describe the various type of M I S, M I S के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करना है।
इसमें कितने प्रकार के एम आई एस हैं उसको एक बार पढ़ लीजिएगा, और उसके functions and limitations. M I S के बारे में पहले आप डिटेल पढ़ लीजिएगा। कभी भी जब भी पेपर देते हैं तो सिलेबस का पहला और दूसरा यूनिट हमेशा तैयार रखना चाहिए, तो आपके ये डिस्क्रिप्टिव के लिए पहला और दूसरा यूनिट सफिशिएंट है। नेक्स्ट है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, उसके मीनिंग और उसके अप्रोचेस को एक बार ज़रूर देख लें। ये छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, एम आई एस में इतने सारे पॉइंट्स हैं कि वो कुछ भी हो सकता है। डी एस एस बस वर्ड दे दिया कि डी एस एस को एक इंफॉर्मेशन सिस्टम की तरह समझाइए। ई आर पी आपका है, ई बी के एस है, ये शॉर्ट में भी दे सकता है कि बी के एस को समझाइए, डी एस एस को समझाइए, ई आर पी को समझाइए, एम आई एस को समझाइए, इस तरीके से इसमें दे सकता है। तो ये जो मैंने क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं वो ज़्यादातर ऐसे क्वेश्चंस हैं जो रिपीट करता था, जब हम लोग भी पढ़ते थे तो वो क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में भी आप देखेंगे तो ये सब चीज़ें पूछा हुआ है और इससे बाहर का कुछ नहीं रहता था, जनरली यही सब क्वेश्चंस होते थे। एक आपका है कि विशेषताएं होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि जो सूचना है उसकी क्या-क्या विशेषता है। एमसीक्यू वाले में मैंने बताया था छः या सात कुछ विशेषताएं ऐसे करके थी और उसकी भूमिका क्या है, सूचना की भूमिका क्या है ये। और उसके बाद models of M I S, models of M I S में आप वाटरफॉल मॉडल को और प्रोटोटाइप मॉडल इनको पढ़ लीजिएगा, ये आपका थ्योरेटिकल के लिए तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट आपका business ethics and corporate governance, व्यापार नैतिकता और कॉरपोरेट गवर्नेंस, इससे रिलेटेड मैंने ज़्यादातर थ्योरी के कॉन्सेप्ट सारे अपलोड भी कर दिए हैं कि आपको कोई दिक्कत ना हो। और फिर कुछ ऐसी चीज़ें थी जो आ, मैंने टाइप करके उसके बाद भेजा हुआ है टेलीग्राम पे, अगर आपने वहाँ पे नहीं देखा होगा तो एक बार जा कर के देख लीजिएगा, नोट्स आपको सारे मिल जाएंगे। ये बिजनेस एथिक्स से रिलेटेड, बिजनेस एथिक क्या होता है और उसके कौन-कौन से अप्रोचेस हैं, ट्रिपल बॉटम लाइन और सी एस आर, इन दोनों का रिलेशन करके किस तरीके से कंपनी अपने सामाजिक उत्तरदायित्वों को पूरा करती है, ये आपको पता होना चाहिए। सी एस आर और उसके लीगल प्रोविज़न, लीगल प्रोविज़न पूछने का मतलब ये है कि कब एक कंपनी सी एस आर को क्रिएट करेगी, तो आपको पता होगा कि तीन प्रोविज़न्स हैं, कब एक कंपनी एक हज़ार का टर्नओवर है, 500 करोड़ का नेटवर्थ है, 5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, तो वो 2% जनरेट करती है। ये आपको कानूनी प्रावधान इससे संबंधित पता होना चाहिए। फिर concept of whistle blowing, whistle blowing क्या होता है, उसके प्रकार क्या होते हैं, सी एस आर और sustainable development, models of implementing C S R, C S R के कुछ मॉडल्स हैं, 5 या 6 मॉडल है, उसको पढ़ लीजिएगा। और उसके साथ साथ corporate governance regulatory framework, corporate governance को बनाने के लिए जो नियामक ढांचा तैयार किया गया है उसके बारे में ज़्यादातर क्वेश्चंस किए जितने भी मैंने एथिक्स के दिए हैं वो ज़्यादातर आपका यूट्यूब पर नहीं तो फिर आ, मैंने टेलीग्राम पे दोनों जगह शेयर किया हुआ है, तो आप आराम से नोट्स 10 मिनट 15 मिनट लगेगा, वो आसानी से हो जाएगा, पढ़ लेंगे आप।
नेक्स्ट ऑप्शनल में जिसका मैक्रो इकोनॉमिक्स है, समष्टि अर्थशास्त्र, उसमें इकोनॉमिक्स क्या होता है और उसके स्कोप, स्कोप में आप माइक्रो और मैक्रो और उसके साथ साथ माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स में आपको डिफरेंस भी पता होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है जिसको पाँच नंबर में देने में कोई दिक्कत नहीं है, आराम से कोई भी दे सकता है। फिर बेरोजगारी क्या होती है, बेरोजगारी के प्रकार। दूसरा, तीसरा क्वेश्चन आपका define national income. National income को मेज़र करने के, उसके मापन के कुछ तरीके हैं, कुछ विधियां हैं, वो मेथड आपको पता होना चाहिए। उसके साथ साथ इन्फ्लेशन और इन्फ्लेशन के प्रकार, मुद्रास्फीति जिसको बोलते हैं, तथा उसके प्रकार। फिर है डिफरेंस बिटवीन, ये मैंने पहले ही बता दिया है कि आपको माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए। और उसके साथ साथ जब नेशनल इनकम की गणना की जाती है तो उस समय कुछ समस्याएं आती हैं। जब आप नेशनल इनकम के बारे में पढ़ेंगे तो उसी के साथ इसको भी कंप्लीट कर लीजिएगा कि problem faced while calculating national income. फिर मुद्रास्फीति का किसी भी अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। फिर बहुत ही छोटा सा पॉइंट है आपका फिलिप कर्व, फिलिप कर्व के बारे में पढ़ लीजिएगा। और थ्योरी ऑफ मल्टीप्लायर, गुणक, गुणक का सिद्धांत क्या कहता है इसके बारे में। तो ये आपका हो जाएगा मैक्रो इकोनॉमिक्स का। और जिसका ई commerce है, इलेक्ट्रॉनिक commerce, उसके लिए है कि आपको देखिए ई commerce में भी मैंने जितना सिलेबस देखा है उस हिसाब से है कि कुछ भी हो सकता है। जैसे पूछ दिया बी टू सी को समझाइए, बी टू बी को समझाइए, क्या प्रॉब्लम्स फेस कर, करनी पड़ सकती हैं और साइबर क्राइम क्या होता है, कुछ भी हो सकता है। और ये हमारे व्यवहारिक जीवन में है तो आप आसानी से उसको समझा ले जाएंगे। क्वेश्चंस आप के इस तरीके से हो सकते हैं कि ई commerce के क्या कार्य हैं, उसके कार्य क्षेत्र क्या क्या है, स्कोप में उसके क्या क्या आता है। फिर business model of e commerce, business model of e commerce में बी टू बी है, बी टू सी है, सी टू सी है आपका, सी टू जी है, सॉरी बी टू जी है। तो ये मॉडल्स जो है चार या पाँच होंगे, वो पढ़ लीजिएगा। फिर आपका e commerce sale product life cycle, e commerce बिक्री उत्पाद जीवन चक्र क्या, किस तरीके से वो चलता है, उसके बारे में आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है C R M. C R M का फुल फॉर्म है आपका कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। तो ई commerce में कस्टमर रिलेशनशिप को किस तरीके से मैनेज किया जाता है, उसके आ, किस कितने प्रकार हैं और उसके फंक्शनल कंपोनेंट्स हैं, यानी कि सी आर एम में कौन-कौन से फंक्शंस इंक्लूड किए जाते हैं, कौन-कौन से घटक हैं, उनको आपको पढ़ना है। और वेबसाइट डिज़ाइनिंग के जो सिद्धांत दिए हुए हैं, या फिर एक कॉन्सेप्ट और दिया हुआ था आपके सिलेबस में कि वेबसाइट अपनी क्यों डिज़ाइन हमको करनी चाहिए, क्यों हम दूसरे की वेबसाइट पर ना एडवर्टाइजमेंट करें, चाहे कोई भी कंपनी जब कोई प्रोडक्ट को बेचती है, चाहे सर्विसेज को बेचती है, तो क्यों इसके लिए ज़रूरी हो जाता है कि उसकी अपनी खुद की वेबसाइट हो। उसके साथ साथ जो मॉडल्स ऑफ ई commerce हैं उनकी विशेषताएं क्या-क्या हैं, और एक क्वेश्चन है आपका प्रॉब्लम या चैलेंजेस, कौन-कौन से ऐसे समस्याएं हैं, चुनौतियां हैं जो ई commerce करते टाइम फेस करने पड़ते हैं। ये सारे आपके क्वेश्चंस हैं ई commerce से संबंधित।
ये मैंने बस सिलेबस को एनालाइज करके बताया है कि आपके क्वेश्चंस क्या-क्या हो सकते हैं।